हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने अभी तक अपना आयुष्मान कार्ड नहीं बनाया है तो आप अपना आयुष्मान कार्ड घर बैठे ही आसानी के साथ कुछ ही मिनटों में कैसे बना सकते हैं। अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो भी आप इस तरीके से अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, इस आयुष्मान कार्ड के कई सारे बेनिफिट्स हैं। आयुष्मान कार्ड से पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज दिया जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद देखिए आप कुछ ऐसा इंटरफेस शो होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन और यहाँ पर लिखा है क्रिएट आभा नंबर। आभा की फुल फॉर्म होती है आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट। तो आप यहाँ क्रिएट आभा नंबर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, आप अपने आधार कार्ड से या अपने ड्राइविंग लाइसेंस के द्वारा अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। तो जैसा कि मैं आधार कार्ड से बना के दिखाऊंगा, तो यहाँ यूजिंग आधार पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है। फिर आप नीचे I agree पर क्लिक करेंगे। फिर आप इस कैप्चा पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे आधार कार्ड की डिटेल ओपन हो चुकी है और आपके आधार कार्ड पर जो फोटो और एड्रेस लिखा हुआ है सेम आपको यहाँ पर शो होगा। अपनी डिटेल को आप चेक कर लेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर दोबारा अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। इसके बाद देखिए आप यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी दे सकते हैं। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो आप यहाँ पर इसे स्किप कर देंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमें अपना आयुष्मान कार्ड का जो नंबर होता है वो हमें यहाँ पर मिल चुका है। आप इसे नोट करके रख लेंगे। इसी से आप अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिलता है लिंक आभा एड्रेस, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपका पहले से आयुष्मान कार्ड बना है, तो आप यहाँ पर यस और नो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप sign up for ABHA address पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड की सभी डिटेल यहाँ पर शो होंगी। जिसके बाद आपको यहाँ पर सजेशन में नेम लिखे हुए मिल जाएंगे। आप किसी भी नेम पर यहाँ क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे क्रिएट एंड लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा चुका है your ABHA number has been linked to ABHA address, go back to your ABHA number account. आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर मोबाइल नंबर या आभा नंबर कोई भी फिल कर सकते हैं। तो जैसा कि हम यहाँ आभा नंबर अपना फिल कर देते हैं। इसके बाद आप यहाँ ईयर ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर टिक करेंगे और नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं कि आप कौन से मोबाइल नंबर पर ओटीपी चाहते हैं, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है या जो मोबाइल नंबर आपके आभा यानी आयुष्मान कार्ड के साथ लिंक है। तो हमारे तो दोनों ही लिंक हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उसे आप यहाँ पर फिल करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा आयुष्मान कार्ड सामने आ चुका है। इसमें वही फोटो लगी हुई आएगी जो कि आपके आधार कार्ड पर लगी हुई थी। अपने आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप नीचे डाउनलोड आभा नंबर कार्ड पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद आपका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। आप इसे प्रिंट करके अपने पास रख सकते हैं और जब आपको कभी इलाज की ज़रूरत होगी तो आप इस कार्ड को दिखाकर अपने इलाज में छूट पा सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप भी आसानी से अपना आयुष्मान कार्ड मात्र दो मिनट में बना सकते हैं। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलती रहें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate in the gaff.